हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगी Section 92। Section 92 बताता है कि किसी की कंसेंट के बिना सद्भावना पूर्वक यानी कि Good Faith में कोई कार्य करना, it means कि कुछ ऐसी सिचुएशन है कि इसकी कंसर्ट किसी व्यक्ति की कंसर्न नहीं ली जा सकती, सम्मति नहीं ली जा सकती और व्यक्ति जो है Good Faith में सद्भावना पूर्वक कोई कार्य करता है तो वह अपराध की श्रेणी में नहीं आएगा। तो ये बताया गया Section 92 में IPC के। Section 92 IPC में बताया गया है या जो है घोड़े से गिर जाता है तो गा क्या करता है, उसको बचाने के लिए उस व्यक्ति की जो कि गा जो है एक डॉक्टर है उसका ऑपरेशन कर देता है, लेकिन वह क्या कर रहा है, किसी की कंसर्न वह नहीं ले पा रहा क्योंकि उस वक्त स्थितियां ऐसी है कि वह किसी की कंसर्न नहीं ले सकता, लेकिन वह याक को बचाने के लिए वह उसके ऑपरेशन कर देता है और ऑपरेशन के कारण जो है वो या जो है मर जाता है। लेकिन जो गा है वह Good Faith में उसने कार्य किया, उसकी जान बचाने के लिए कार्य किया, तो वह किसी अपराध का दोषी नहीं है। या नेक्स्ट मान लीजिए कि एक बच्चा जो कि जलते हुए घर में है और उस बच्चे को बचाने के लिए एक व्यक्ति उसे ऊपर छत से नीचे गिराता है और नीचे लोगों ने कंबल लेके उसे बचाने के लिए लगे हुए हैं। यानी कि जो व्यक्ति है वो जानता है कि अगर वह उसे छत से नीचे गिराएगा तो गिर सकता है, लेकिन जो आग लगे हुए जो उसका घर है अगर उसमें भी रखेगा तो भी मृत्यु हो सकती है। तो उसने Good Faith में क्या करा, उस व्यक्ति को नी-, उस बच्चे को नीचे फेंक दिया और जो बहुत सारे लोग थे उन्होंने एक कंबल से उसे बचाने की कोशिश करी। तो इस तरीके का जो एक्ट किया गया उस व्यक्ति के द्वारा, तो वह किसी भी अपराध का दोषी नहीं है क्योंकि उसने जो कार्य किया वह Good Faith में किया और वह किसी की कंसर्न नहीं ले सकता था। तो इसी की तरह से जो बहुत सारे एग्जाम्पल दिए हुए हैं कि या को का जो है, जो या को है का एक बाघ उठा के ले जाता है, यानी कि एक टाइगर जो है वह या को उठा के ले जाता है और उसको बचाने के लिए जो का है वह उस पर फायरिंग करता है उस टाइगर पे, और उस चक्कर में या को गोली लग जाती है। तो उसने क्या कहा, उसको बचाने के लिए, या को बचाने के लिए गोली चलाई, ना कि या को मारने के लिए। तो उसने जो किया Good Faith में काम किया, बिना कंसर्न के किया, लेकिन Good Faith में किया, तो ये वजह जो है अपराध नहीं माना जाएगा, क्राइम नहीं माना जाएगा। लेकिन ये सारा कुछ है प्रूफ करना पड़ेगा। अगर किसी की आप ऐसी सिचुएशन है कि आप उससे कि बहुत ज़्यादा घोर उपति कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा उसके कोई अंग है उसको नष्ट कर सकते हैं, तो इस तरीके से जो कार्य हैं इसमें कुछ अपवाद दिए हुए हैं कि इस तरीके से कार्य जो हैं किसी अपराध में जो है उसके लिए कंसर्न जरूरी होती है। लेकिन कई केसेज ऐसे हैं जिसमें कि जो है कंसर्न नहीं ली जा सकती, तो ये सारा कुछ बताया गया है Section 92 IPC में। If you like my video, please like, share and subscribe my channel. Thank you for watching this video.